बाबबा जी की प्यारी साथ संग जी, सभी को प्यार भरी राधा स्वामी जी संग जी, आपका हमारे जूटूब चैनल में स्वागत है साथ संग जी, आज हम आपको दो साखियां सुनाने जा रहे हैं साथ संगर जी अगर आप अपने गुरू की खुशी हासल करना चाहते हैं तो सब काम छोड़ कर आप तुनों साखियां अद तक सुने जी साथ संगर जी हमें दूसरी दौलत की तरह हैं नाम की दौलत की कमाई के लिए भी पूरी लगन से मेनत करनी चाहिए क्योंकि नाम का खजानना हमारे अंदर है उसकी चाब भी साथ गुरू जी ने हमें दे दी है केवल बाते बनाने से धन प्रापत नहीं हो सकता रास्ता और मंजल दोनों ही हमारे अंदर हैं हमें केवल अंदर जाकर अपनी जात्रा शिरू करनी है और अगर हम गुरू के देश के उनसार हर रोज भज़न सिम्रन करेंगे तो कोई बज़ा नहीं है कि हम अपनी मंजल पार ना पहुंच सकें साथ संगजी आज की पहली जो साखी है वैं बहुत ही प्यारी साखी है साथ संगजी जहां पर गुरू जी का जिकर हो गुरू की बाते हो उससे अच्छी जगा और क्या हो सकती है क्योंकि गुरू में असीम पावर होती है क्योंकि मालक इंसान का रूप लेकर गुरू के जम अगर आपने किसी सख़ जमीन पर किसी लोहे के किल को गारना हो ऐसा नहीं है कि आप उसे एक यह बार में गार देंगे आपको बार बार उसे थोड़े से मानना पड़ेगा तब जाके जो किल जमीनी के अंदर जाएगी इसी परकार जैसे जैसे आप सासाग सुनते रहोगे संगत जी आज की सक्षी में हमें पता लगेगा की कैसे अगर गुरु चाहे तो हुमारे जन्मों जन्मों के कर्म कार देता है संगत जी एक लड़का जो की कहीं जौब करता था जहां वो रहता था वहां से कई लोग देरे सेवा करने के लिए जाया करते थे जब वै उनको सेवा पर जाते हुए देखता तो उसके मन में भी सेवा करने की इच्छा जागती पर जोब छोड़कर वै जा नहीं सकता था फिर उसकी बहुत कोशिश के बाद उसे जोब से तीन चार दिन की छुटी मिल गए उसने कोई बहाना मार कर जोब से छुटी ले ली जब छुटी ले ली तो उसने घर वालों से कहा कि मैं सेवा करने के लिए जा रहा हूँ उसने बस पकड़ी और डेरे पहुँच गया जब डेरे पहुंचा तो उसने सेवादार से कहा कि मैं तीन चार दिन के लिए डेरे में सेवा करना चाता हूं सेवादार ने बोला कि मैं तो तुम्हें कोई सेवा ही नहीं दे सकता जे काम तो सेक्टी साव का है मैं तुम्हें उनके पास ले जाता हूं वै उस लड़के को सक्ति साव के पास ले गया सक्ति साव ने पूछा बताओ बेटा क्या काम है उस लड़के ने बोला कि मैं इस शहर से आया हूँ और मुझे तीन-चार दिन की छुट्टी मिली है और मैं तीन-चार दिन सेवा डेरे में लगाना चाता हूँ किर्पया मुझे तीन चार दिन के लिए कोई सेवा दे दें आपकी बड़ी कृपा होगी मेहरबानी होगी सेक्टरी साथ उसे एक गेट के पास ले गए और कहा कि इस गेट से अंदर कोई नहीं आना चाहिए तुम्हारे खाने पीने का सारा समान जहीं पर पुँचा दिया जाएगा उस लड़के ने कहा कि आप चिंता मत करो इस गेट से कोई अंदर नहीं आ पाएगा बैल लड़का वहीं गेट पर सेवा करने लग गया पहले दिन तो लड़के के खाने पीने का सारा समान लड़के के पास पहुंचा रहा पर अगले दो दिन तक लड़के के पास कुछ नहीं पहुंचा वे लड़का दो दिन सिरफ पाणी पीकर ही अपना गुजारा करता रहा और सेवा करता रहा जब दो दिन तक उसने कुछ नहीं खाया तो उसे बहुत गुशा आया क्योंकि वे दो दिन से भूखा था उसने एक सेवादार को कहा कि आप थोड़ी देर गेट पर ड्यूटी दे जो मैं थोड़ी देर के लिए सेक्टरी साब से मिलकर आता हूँ वे सेवादार उसकी जगा गेट पर ड्यूटी देने लग गया और वे लड़का सेक्टरी साब के पास उनके आफिस पहुँच गया और जाकर सेक्टरी साब से बुला कि आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया मैं दो दिन से भुखा हूँ और आपने मेरा कोई ख्याल नहीं रखा चक्टरी साब ने उस लड़के से दोनों हाथ जोड़कर माफी माँगी और कहा कि बेटा मुझे माफ कर दो एक दम से देरे में संगत बहुत बढ़ गई थी मैं तो बारे मारे में तो भूली गया था मुझे माफ कर दो लड़के का गुसा शांत हो गया फिर सेक्टरी साब ने उसे अपने पास बठा कर भर पेट खाना खिलाया और चाय पलाई लड़के ने खाना खाने के बाद कहा क कि अब मैं चलता हूँ तो सेट जी बोले कि सिरफ आज की रात तुम गेट पर ड्यूटी दे दो सुबह चले जाना लड़का मान गया और गेट पर ड्यूटी देने के लिए चला गया जब रात हो गई तो देर आता किसी ने गेट खटखटाया लड़का बोला कि कौन है किसी को अंदर नहीं आने दे सकता मुझे माव कर दें तो दूसरी तरफ से हवाज आई कि अगर अंदर नहीं आने देना तो मत आने दो पर मैं प्यासा हूँ मुझे एक गिलास पानी तो पिला दो वै लड़का बोला कि जी हाँ पानी तो मैं पिला सकता हूँ पर आप गेट खोल का जब पानी देने लगा तो उसने देखा कि गेट पर तो बाबा जी खड़े हैं, उसकी आंखों में आंसु छलकने लग गए, अक्सर हम देखते हैं जब बाबा जी के दर्शन देने के लिए आते हैं तो कैसे संगत की आंखों में आंसु छलकने लग जाते हैं, खेर बा दो दिन भूखे रहने से कड़ चुके हैं मैं वस जही बात तुझे को बताने के लिए आया था जी कहकर बबाजी वहां से चले गए संगजी सदकुरू कैसे हमें बुरे कर्मों से बचाते हैं हमें तो पता ही नहीं चलता किस किस रूप में आकर वह हमारी सहता करता है और फिर भी वह मालिक हमें कभी भी जताता नहीं है वह क्या क्या किया है और हम थोड़ी सी सेवा करके और थोड़ा सा भजन करके उसे बताने लग जाते हैं संगजी हमें हमेशा उसके बहाने में रहना चाहिए